नमस्कार दोस्तों, मैं संदीप स्वागत करता हूं आपका करियर प्लैनेट की ऑनलाइन क्लासेस में। दोस्तों, basic computer course की इस श्रृंखला में आज की क्लास में हम सीखने वाले हैं windows ten की file explorer यूटिलिटी के बारे में। दोस्तों, windows ten में file explorer एक तरह की file manager application है जिसके माध्यम से आप अपने computer की सभी फाइल्स और फोल्डर्स को मैनेज कर सकते हैं और उनमें स्टोर इंफॉर्मेशन को एक्सेस कर सकते हैं। हम जो भी काम computer में करते हैं उस वर्क को हम फाइल्स और फोल्डर्स के माध्यम से अपने computer में स्टोर करते हैं। और जब हम computer सीखने की शुरुआत करते हैं तो हमें फाइल और फोल्डर सिस्टम समझ में आना चाहिए, फाइल्स क्या होती हैं, फोल्डर्स क्या होते हैं और उन्हें हम किस तरह से एक्सेस कर सकते हैं। और उसी के लिए Windows operating system में windows explorer नाम से एक एप्लीकेशन दी गई है। विंडोज़ के ओल्डर वर्जन में इसे windows explorer कहा जाता था और windows ten में इसे file explorer के नाम से जाना जाता है। माइक्रोसॉफ्ट ने अपने विंडोज़ पचानवे ऑपरेटिंग सिस्टम के साथ ही windows explorer नाम की यूटिलिटी को ऑपरेटिंग सिस्टम में ऐड किया था, उसे रिलीज़ किया था। ये एक ऐसी यूटिलिटी है, ऐसा प्रोग्राम है जिसमें graphical user interface के माध्यम से आप अपने computer में स्टोर की गई फाइल्स और फोल्डर्स को ईजिली मैनेज कर सकते हैं, क्योंकि हमारे सिस्टम में जो स्टोरेज डिवाइसेस लगी हुई हैं उनमें डेटा को मैनेज करना भी हमें आना चाहिए। File explorer को ओपन करने के लिए आपको टास्क बार पर एक बटन दिखाई देगा। ये इस तरह का एक ब्रीफकेस का येलो कलर का एक सिंबल आपको दिखाई दे रहा है, इसे file explorer कहा जाता है। आप इस पर सिंगल क्लिक करेंगे तो file explorer application open हो जाएगी। जैसे ही file explorer लोड होता है, लोड होते ही आपको फ्रिक्वेंटली फोल्डर्स, ऐसे फोल्डर्स जिन्हें हम बार बार यूज़ करते हैं, वो सबसे पहले दिखाई देंगे। Windows operating system में जितना भी हम काम करते हैं, जैसा कि मैंने बताया, या तो वो फाइल्स के रूप में स्टोर होते हैं या हम उन फाइल्स को फोल्डर्स में स्टोर कर सकते हैं। तो ये येलो कलर के आपको दिखाई दे रहे हैं, ये सभी फोल्डर्स हैं, और जो बाहर आपको यहाँ दिखाई दे रहे हैं ये सभी फाइल्स हैं। तो सबसे पहले जब एक्सप्लोरर ओपन होगा तो आपको फ्रिक्वेंटली फोल्डर्स, जिन फोल्डर्स को आप रोज़ यूज़ करते हैं या जो ज़्यादा आपके काम आते हैं, ऑटोमेटिकली वो सभी फोल्डर्स आपको एक सेक्शन में सबसे पहले दिखाई देंगे। उसके बाद ऐसी फाइल्स जो रिसेंट फाइल्स कहलाती हैं, जिन्हें आपने अभी ओपन किया है या जिन फाइल्स को आप बार बार यूज़ करते हैं, वो भी रिसेंट फाइल्स सेक्शन में आपको दिखाई देंगी। इसके साइड में जो सेक्शन दिखाई दे रहा है उसे Navigation Pane कहते हैं। ये एक ट्री स्ट्रक्चर है और यहाँ से हम हमारे सिस्टम के स्टोरेज डिवाइसेस को एक्सेस कर सकते हैं। जैसा कि आपको पता है, हमारे सिस्टम में स्टोरेज डिवाइसेस होती हैं, जैसे हमारे घर पर स्टोर रूम होते हैं, ठीक इसी तरह से हमारे computer में भी स्टोरेज डिवाइसेस होती हैं, जो कि H D D means hard disk drive, floppy disk drive, D V D, pen drive, ये सारी क्या है, स्टोरेज डिवाइसेस हैं। अब फ्लॉपी ड्राइव तो आजकल आपको देखने को नहीं मिलेगी, पुराने कंप्यूटर्स में ये फ्लॉपी ड्राइव भी हुआ करती थी, पर अब ये प्रचलन में नहीं है। हार्ड डिस्क जो होती है ये सबसे बड़ा स्टोरेज डिवाइस है, बड़ा स्टोर रूम है। जैसा कि मैंने आपको बताया, हमारे घर पर जो स्टोर रूम होता है, ठीक इस तरह से computer में जितने भी programs, songs, movies, games store होते हैं वो सभी हार्ड डिस्क में स्टोर होते हैं। ये जो हार्ड डिस्क है इस तरह से इसका इंटरनल स्ट्रक्चर होता है, इसे हम खोल नहीं सकते, पर इस तरह से अंदर ये इस तरह से दिखाई देती है। अब ये जो हार्ड डिस्क है, चूंकि ये बहुत बड़ा, देखने में भले ये छोटी है, लेकिन इसका स्टोरेज कैपेसिटी बहुत ज़्यादा होता है, तो इस वजह से इसके अलग अलग पार्टीशन कर दिए जाते हैं। यहाँ पर आप देख रहे होंगे कि हमने C colon, D colon, E colon इस तरह से लिखा है। तो ये वास्तव में हमारे हार्ड डिस्क के पार्टीशन है। हार्ड डिस्क की अलग अलग सेक्शन कर दिए गए, एक को सी ड्राइव बोल दिया गया, एक को डी, एक को ई, और अगर आपकी हार्ड डिस्क और बड़ी है तो ई के बाद C D E F G H इस तरह से भी कर सकते हैं। हार्ड डिस्क की स्टोरेज कैपेसिटी कम है तो केवल सी ड्राइव या केवल डी ड्राइव, तो सी और डी भी हो सकता है। लेकिन आपके computer में कम से कम एक पार्ट यानी एक पार्टीशन तो होगा ही होगा, जिसे हम सी ड्राइव कहते हैं। इसको लिखने का जो तरीका है वो सी के आगे कोलन लगाते हैं, it means C drive. ये हमारी हार्ड डिस्क को रिप्रेजेंट करता है। अब हार्ड डिस्क के पार्टीशन क्यों करते हैं? क्योंकि हमें काम को व्यवस्थित करना होता है। जैसे हमारे घर पर एक अलमारी है और उस अलमारी में अलग अलग सेक्शन होते हैं, यानी अलग अलग पार्टीशन होते हैं, और उसमें से एक सेक्शन में हम अपनी साइंस की बुक्स रखते हैं, दूसरे सेक्शन में दूसरे सब्जेक्ट की बुक्स रखते हैं, तो अलग अलग सेक्शन आपको उसमें अलमारी में मिलते हैं। ठीक इसी तरह से हमारी हार्ड डिस्क भी है, अलग अलग सेक्शन में हम अलग अलग काम की चीज़ों को रख सकते हैं, जिससे हमारा डेटा व्यवस्थित रहे और हमें कोई इन्फॉर्मेशन चाहिए तो वो हम आसानी से एक्सेस कर सकें। तो इसी को यहाँ file explorer में दिया गया है, आप यहाँ देख रहे हैं, यहाँ लिखा हुआ है this P C, उसके नीचे आप देखेंगे तो local disk C, local disk D, E, F, ये सारे हमारे इस computer में लगी हुई हार्ड डिस्क के पार्टीशंस हैं। जब आप this PC पर क्लिक करेंगे तो आपको इस पीसी में जितने भी ड्राइव्स हैं उनके बारे में पूरी इंफॉर्मेशन मिल जाएगी। साथ ही साथ यदि आपके computer में डी वी डी ड्राइव है तो भी आपको यहाँ पर अलग से एक साइन मिल जाएगा, अलग से एक सिंबल मिल जाएगा जो कि डी वी डी को रिप्रेजेंट करेगा। इसी तरह से यदि आपने कोई पेन ड्राइव आपके सिस्टम में इंसर्ट कर रखी है तो पेन ड्राइव का सिंबल भी आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। अब इस ट्री स्ट्रक्चर में सबसे पहले आपको क्विक एक्सेस दिखाई दे रहा है। इस क्विक एक्सेस में भी लगभग वही व्यू मिलता है जो file explorer को ओपन करते वक्त आपको दिखाई दिया था। उसके नीचे डेस्कटॉप दिखाई दे रहा है। डेस्कटॉप पर जितने भी आइकन्स बने हुए हैं और जो फोल्डर्स बने हुए हैं उन्हें आप डायरेक्ट डेस्कटॉप पर क्लिक करते हुए यूज़ कर सकते हैं। डाउनलोड फोल्डर, इस फोल्डर में आपने इंटरनेट के माध्यम से जितनी फाइल्स, फोल्डर्स, इंफॉर्मेशन डाउनलोड की है वो सभी आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी। इसी तरह से डॉक्यूमेंट, जिसे पहले my document कहा जाता था, वो यहाँ पर डॉक्यूमेंट के नाम से आपको देखने को मिलेगा। जो भी आपके सिस्टम के डॉक्यूमेंट्स हैं वो आप यहाँ से इजीली एक्सेस कर सकते हैं। पिक्चर वाले सेक्शन में आपको सारी फोटोग्राफ्स देखने को मिलेंगी। इस तरह से रिसाइकल बिन, डस्टबिन, अगर यहाँ कोई फाइल रखी हुई होंगी तो वो भी आप यहाँ से यूज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों इस तरह से आप यहाँ पर दिए गए गूगल ड्राइव का भी यूज़ कर सकते हैं। अलग अलग फोल्डर जो आपको यहाँ दिखाई दे रहे हैं उनका यूज़ कर सकते हैं। और साथ ही साथ जब आप नीचे की तरफ आएंगे तो आपको यहाँ पर वन ड्राइव की फैसिलिटी भी मिलती है, जो माइक्रोसॉफ्ट अकाउंट के साथ आपको यूज़ करनी होती है। इसी तरह से यहाँ पर आपको म्यूजिक का अलग एक सेक्शन मिलेगा, वीडियोस का एक अलग सेक्शन मिलेगा और हमारी drives C drive, D drive, E drive, F drive में जो भी डेटा हमने रखा है उसे आप डायरेक्टली एक्सेस कर सकते हैं, यूज़ कर सकते हैं। जनरली सी ड्राइव जो होती है वो ऑपरेटिंग सिस्टम के लिए होती है। ऑपरेटिंग सिस्टम के लिए इसे हमें रिजर्व रखना चाहिए। आप यूँ समझ लीजिए जैसे हमारे घर पर ड्राइंग रूम होता है वो हमारे गेस्ट के लिए होता है, मेहमानों के लिए होता है, वहाँ हम फालतू का सामान इकट्ठा नहीं करते। ठीक इसी तरह से हम जो भी फाइल और फोल्डर्स क्रिएट करते हैं, हमारे काम को सेव करते हैं, उसे सेव करते समय हमें सी ड्राइव में उन्हें सेव नहीं करना चाहिए। उसकी जगह पर आपके पास यदि दूसरी ड्राइव्स हैं, ई ड्राइव, एफ ड्राइव, उनमें आपको सेव करना चाहिए। सी ड्राइव आप जितना खाली रखेंगे, एम्प्टी रखेंगे, उतना ही आपका सिस्टम स्पीड अप होगा, उतना ही आपका सिस्टम बेहतर ढंग से काम करेगा। दोस्तों इसी file explorer में हमें कुछ टैब्स भी दिखाई दे रही हैं, जैसे home tab, share tab, view tab. जब आप होम पर क्लिक करेंगे तो इसके रिबन सेक्शन में आपको अलग अलग कमांड्स दिखाई दे रही हैं। इनमें से कुछ कमांड्स हमारे काम की हैं, जैसे आप किसी फोल्डर को कट करना चाहें, किसी फाइल को कॉपी करना चाहें, तो वो सारे फ्रिक्वेंटली यूज्ड कमांड्स आपको यहाँ पर होम टैब में देखने को मिलते हैं। या फिर आप डायरेक्टली किसी भी फाइल को किसी भी फोल्डर में यहाँ से कॉपी कर सकते हैं। उसके लिए डायरेक्टली जैसे ये आपको महाराणा प्रताप का एक फोटोग्राफ दिख रहा है, इसे मैं किसी और ड्राइव में पेस्ट करना चाहता हूँ, किसी और फोल्डर में स्टोर करना चाहता हूँ, तो सिंपल आप इसे क्लिक कीजिएगा, सेलेक्ट कीजिएगा और ड्रैग करते हुए जिस फोल्डर में आपको इसे पेस्ट करना है वहाँ पर ड्रॉप कर दीजिएगा। तो देखिए ये स्टूडेंट नाम के हमारा एक फोल्डर है, उसमें ये फोटोग्राफ कॉपी हो गया है। It means ये यहाँ पर भी है और वहाँ पर भी चला गया है। अब इसी तरह से मान लीजिए हमारे पास डॉक्यूमेंट फोल्डर में कोई फाइल है जिसे मैं यहाँ से कट करना चाहता हूँ, तो आपको फाइल को सेलेक्ट करना है और होम टैब में दिए गए कट कमांड से आप इसे यहाँ से कट कर सकते हैं। कट का मतलब है कि यहाँ से हट जाएगा और जिस लोकेशन पर आप इसे पेस्ट करना चाहें उस लोकेशन पर जाते हुए आप इसे पेस्ट कर सकते हैं। तो देखिए वहाँ से ये फाइल कट कर अब हमारे इस फोल्डर में आ चुकी है और जब जब आप वहाँ पर डॉक्यूमेंट फोल्डर में जाएंगे तो अब वो फाइल यहाँ पर आपको दिखाई नहीं दे रही है। इसी तरह से यदि आप चाहते हैं कि कोई भी फोल्डर आपके क्विक एक्सेस सेक्शन में आ जाए तो उस फोल्डर को आप सेलेक्ट कीजिएगा। सेलेक्ट करने पर आपको ऊपर पिन टू क्विक एक्सेस ये ऑप्शन दिखाई दे रहा है होम टैब में, इसे जब आप क्लिक करेंगे तो ये फोल्डर भी आपके क्विक एक्सेस सेक्शन में आपको दिखाई देगा। देखिए ये रहा हमारा साउंड रिकॉर्डिंग वाला फोल्डर। इस तरह से हमें होम टैब में दो कमांड्स और दिखाई दे रही हैं, मूव टू और कॉपी टू। मूव टू का सीधा सा मीनिंग कट से है। यदि आप इस पर्टिकुलर फोल्डर को यहाँ से मूव करना चाहते हैं, हटाना चाहते हैं, तो जब आप मूव टू पर क्लिक करेंगे तो जो फ्रिक्वेंटली यूज्ड फोल्डर्स हैं उन सब की लिस्ट आपको यहाँ दिखाई देगी। यदि आप ऐसे किसी फोल्डर में इस पर्टिकुलर फोल्डर को मूव करना चाहते हैं, यहाँ से हटाकर उस जगह पर ले जाना चाहते हैं और वो फोल्डर यहाँ नहीं है, तो लास्ट में आपको चूज लोकेशन का ऑप्शन दिखाई दे रहा है। वहाँ से आप लोकेशन को सेलेक्ट करते हुए इस फोल्डर को उस लोकेशन पर मूव कर सकते हैं, यहाँ से हटा सकते हैं। यदि आप हटाना नहीं चाहते, केवल और केवल कॉपी करना चाहते हैं कि इस लोकेशन पर भी रहे और किसी और फोल्डर पर भी चला जाए, तो उसके लिए आप कॉपी टू कमांड का यूज़ कर सकते हैं। इसी तरह से आपको डिलीट दिया गया है, डिलीट से आप परमानेंटली उसे डिलीट भी कर सकते हैं या रिसाइकल बिन में उसे टेम्परेरीली डिलीट करते हुए भेज भी सकते हैं। यदि आप किसी फोल्डर का नाम बदलना चाहें तो यहाँ आपको रीनेम कमांड दिया गया है जिसका शॉर्टकट एफ टू होता है। आप एफ टू से भी फोल्डर्स के नाम को चेंज कर सकते हैं, फाइल्स के नाम को भी चेंज कर सकते हैं। इसी तरह से यदि आप कोई नया फोल्डर क्रिएट करना चाहें तो उसके लिए न्यू फोल्डर कमांड का यूज़ कीजिएगा। न्यू फोल्डर से आप नया फोल्डर क्रिएट कर सकते हैं। इस फोल्डर में आप किसी भी फाइल को ड्रैग करते हुए स्टोर कर सकते हैं। इसी तरह से यदि आप कोई इंफॉर्मेशन सर्च करना चाहते हैं, किसी फोल्डर को ढूंढना चाहते हैं, किसी फाइल को ढूंढना चाहते हैं और आपको पता नहीं है कि वो फाइल वो फोल्डर कहाँ रखा हुआ है, तो आप this P C पर क्लिक कीजिए। जैसे मुझे ढूंढना है कि मेरे सिस्टम में सॉन्ग्स कहाँ रखे हुए हैं, तो जस्ट आप सॉन्ग्स टाइप कीजिए। जहाँ पर भी सॉन्ग्स होंगे ऑटोमेटिक सॉन्ग वाला फोल्डर हमारे सामने आ चुका है। तो इस तरह से सर्च बॉक्स के माध्यम से आप कोई भी इंफॉर्मेशन अपने सिस्टम में से सर्च कर सकते हैं, किसी भी फोल्डर को ढूंढ सकते हैं। दोस्तों होम टैब के साथ साथ आपको शेयर टैब भी दिखाई दे रहा है। इस शेयर टैब से आप किसी भी फोल्डर को, फाइल को शेयर कर सकते हैं। अब कहाँ शेयर करेंगे तो उसके लिए आपको जब शेयर बटन पर आप क्लिक करेंगे, आपके सिस्टम में नेट अवेलेबल होना चाहिए। तो यहाँ पर आपको बाय डिफ़ॉल्ट दो ऐप्स दिखाई दे रही हैं, वन नोट फॉर विंडोज़ और मेल ऐप। यानी आप ईमेल के माध्यम से जिसे आप शेयर करना चाहते हैं उसे मेल पर सेंड कर सकते हैं, या वन नोट जो सॉफ्टवेयर है विंडोज़ का उसमें भी आप सेंड कर सकते हैं। और भी बहुत सारी ऐप्स हैं जो कि विंडोज़ स्टोर से आप डाउनलोड करके उन्हें यहाँ ऐड कर सकते हैं और उनमें भी आप अपनी फाइल्स और फोल्डर डायरेक्टली यहाँ से शेयर कर सकते हैं। शेयर टैब में ही हमें साइड में ईमेल वाला ऑप्शन दिखाई देता है। आप डायरेक्टली यदि ईमेल करना चाहते हैं तो उसके लिए आपको आउटलुक एक्सप्रेस जो सॉफ्टवेयर है उसे कॉन्फ़िगर करना होगा। उसके पास में आपको जिप नाम का एक ऑप्शन दिखाई दे रहा है। इस जिप यूटिलिटी से आप अपने फाइल्स या फोल्डर्स को कंप्रेस कर सकते हैं, उनकी साइज़ को कॉम्पैक्ट कर सकते हैं, छोटा कर सकते हैं। यदि डायरेक्टली आप यहाँ से डी वी डी बनाना चाहते हैं तो अपने डेटा को आप सेलेक्ट कीजिए, डी वी डी इंसर्ट कीजिए और बर्न टू डिस्क, वो सारी इन्फॉर्मेशन आपकी डिस्क में डी वी डी के रूप में बर्न हो जाएगी, यानी आपकी डी वी डी तैयार हो जाएगी। इस तरह से यदि आप कोई इन्फॉर्मेशन प्रिंट करना चाहते हैं तो भी यहाँ से कर सकते हैं, फैक्स कर सकते हैं। अगला जो हमारा टैब है वो व्यू टैब है। आपको file explorer किस तरह से देखना है उसके लिए यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेंगे। Navigation pane, Navigation Pane जो भी हमें यहाँ दिखाई दे रहा है, यदि आप इसे हटा देंगे तो Navigation Pane आपको दिखाई नहीं देगा। हमेशा हमें Navigation Pane ओपन करके रखना चाहिए। प्रीव्यू पेन, प्रीव्यू पेन पर जब आप क्लिक करेंगे तो साइड में आपको सेलेक्टेड फाइल का प्रीव्यू दिखाई देगा। जैसे मैंने इस फाइल को सेलेक्ट किया तो इस फाइल में जो भी लिखा हुआ है वो हमें साइड में दिखाई देगा। इस तरह से आप फाइल्स के मैटर को डायरेक्टली यहाँ प्रीव्यू कर सकते हैं, देख सकते हैं कि उस फाइल में क्या लिखा हुआ है। और यदि आप प्रीव्यू पेन की जगह डिटेल पेन का यूज़ करेंगे तो उस फाइल की पूरी डिटेल आपके सामने आएगी कि वो फाइल कब बनी, कहाँ स्टोर है, उसकी क्या साइज़ है, ये सारा कुछ उसकी पूरी प्रॉपर्टीज़ आपको डिटेल पेन में शो होने लगेगी। इसी तरह से यदि आप लेआउट बदलना चाहें, extra large icon, large icons, medium icons, small icons, तो यहाँ से आप उसका व्यू चेंज कर सकते हैं, आपको किस तरह से file explorer को देखना है। यहाँ पर अलग अलग आपको व्यू दिखाई दे रहे हैं। यदि मैं डिटेल पर क्लिक करूँगा तो इस तरह का व्यू आएगा। और जब आप सॉर्ट करना चाहते हैं, इन्हें क्रम में जमाना चाहते हैं, तो उसके लिए मान लीजिए जैसे हमारा डॉक्यूमेंट फोल्डर है, इसमें जितने भी फोल्डर्स और फाइल्स रखी हुई हैं उन्हें मैं सॉर्ट करना चाहता हूँ, क्रम में जमाना चाहता हूँ। इसके लिए आपको अलग अलग सॉर्टिंग के ऑर्डर मिलते हैं, sort by name, date, type. तो अभी बाय डिफॉल्ट नेम के अकॉर्डिंग सॉर्ट है। आप डेट वाइज सॉर्ट करना चाहते हैं तो डेट वाइज जब हमने बनाया, जो सबसे पहले बनाया उसके बाद बनाया, वो उस ऑर्डर में अभी आपको सेट करके दे देता है। इस तरह से टाइप वाइज जो एक्सेल की फाइल है वो सब एक साथ आएंगी, जो वर्ड की फाइल है वो सब एक साथ आएंगी। इस तरह की अलग अलग सॉर्टिंग मेथड्स को आप यहाँ से यूज़ कर सकते हैं। साथ ही साथ आप यदि किसी भी फाइल को या फोल्डर को हाइड करना चाहते हैं, छुपाना चाहते हैं, तो उसके लिए आप उस फाइल को या फोल्डर को सेलेक्ट कीजिएगा और ऊपर आपको व्यू टैब में ही एक और ऑप्शन दिखाई दे रहा है, हाइड सेलेक्टेड आइटम्स। जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे ये थोड़ा सा लाइट हो जाएगा और उसके बाद यहाँ से डिसेबल हो जाएगा, हाइड हो जाएगा, छुप गया है। वापस आप उसे लाना चाहते हैं तो हाइड सेलेक्टेड आइटम्स पर क्लिक कीजिएगा और वो आइटम फिर से आपको दिखने लगेगा। इस तरह से आप किसी भी फोल्डर को हाइड कर सकते हैं और वापस शो भी कर सकते हैं। दोस्तों अभी हमने सीखा कि हमने file explorer को टास्क बार से ओपन किया था। यदि आप कीबोर्ड शॉर्टकट के साथ इसे ओपन करना चाहते हैं तो उसके लिए कीबोर्ड शॉर्टकट होता है विंडोज़ की और ई। आप कीबोर्ड से विंडोज़ की प्रेस कीजिएगा और ई बटन प्रेस कीजिएगा तो भी आपका file explorer ओपन हो जाएगा। तो आज हमने file explorer application को सीखा, किस तरह से हमें अपने सिस्टम में स्टोर इंफॉर्मेशन को मैनेज करना है। दोस्तों यदि आज का हमारा ये वीडियो आपको पसंद आया हो, उपयोगी लगा हो, ज्ञानवर्धक लगा हो, तो आप इसे जरूर लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करें। आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक के लिए खुश रहिए, सीखते रहिए, सिखाते रहिए। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।